मारा टॉपिक है प्रवाल इस्थल रूपों के प्रकार, टाइप्स ओफ कोरल रीट्स मैंने आपको प्रवाल के बारे में बताया, प्रवाल एक तरीके का जीव होता है जिसे मुंगा भी कहते हैं, समुद्र में घुली होई चूने की जो मात्रावती उसको भोजन के रूप में ग्रहन करते हैं और उसी के द्वारे एक लार के बार चिपचिपा पदार्थ निकालते हैं, जिससे वो अपने चारो और अपनी सुरक्षा के लिए कवस तयार करते हैं अपने जीवन के लिए रहने के लिए कॉलोनी का निर्माड करते हैं, जिसे भित्ती के नाम से जाना जाता है जो कि कैई बार इतनी उची हो जाती कि हमें सागर के बाहर भी दिखाई देने लगती है इसी आधार पे कैसे कैसे आकार लेती है प्रवाल इस्थल रूपों के हम प्रकार में इसके बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि प्रवाल जब अपने भोजन निर्माड का कारे करता है तो उसमें एक विशेश प्रकार की प्रक्रिया होती है जिसे हम कहते हैं जुकसंतलफलाई ये एक प्रकार की शेवालिक प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से भोजन के निर्माण की प्रक्रिया में योगदान दिया जाता है इसको नाम अगर हम लिखना चाहें तो आप लिख लिए जुकसंतलाई शेवाल इसके शरीर के बाहरी तंदूओं पे प्रकार का पादब शेवाल रहता है जिसे जुकसन थलाई शेवाल कहते है और यह शेवाल प्रकाश संशलेशन विदी से भोजल बनाता है यही वो शेवाल है जो की क्या काम करता है प्रकाश संशलेशन की प्रक्रिया का कार्य करता है तो इस जीब के चारो और एक प्रकार का शेवाल होता है जो उसके भुजे निर्बाण में या प्रकाश संशलेशन की प्रक्रिया में योगदान देता है और उसी के माध्यम से इसके रंग जो मैंने आपको बता हरा था, सफेद था, अगर ये ज़्यादा डवलोप हो जाएगी तो प्रकाश सेंशलेशन उपर के जो अन्य शेवाल आ जाते हैं, वो प्रकाश के स्रोत को यहां तक नहीं आने देते हैं, जिससे कि उसमें रसाइनिक प्रक्रेनी हो जाती, प्रवाल विरंजन हो जाता है, और प्रवाल का रंग जो लाल हरा होना चाहिए, वो वैसा ना होके प्रवाल विरंजन में सफेद रंग का हो जाता है, तो ये जुक संथलाई के आपको याद रखना है कि कौन से श्यवाल होता है, अब इसके बाद मैं मैं इसके प्रकार की बात करूँ तो हम इसको चार भगों में बाट सकते हैं पहले है तटिये प्रवाल भित्ति यह तीनों नाम लिख देती हूँ दूसरी है अवरोधक प्रवाल भित्ति तीसरी है वलेयाकार या इसको एटॉल भी कहते हैं केल भित्ति और चौथा है हमारा प्रवाल भी प्रवाल इस थर रूपों के बारे में बात करें तो यह चार प्रकार की हमें स्थ्राकरती देखने को मिलती हैं जिसमें सबसे पहली जो बनती है वो है हमारी तट्ये प्रवाल वित्ती माली जी ये कोई तट्ये छेत्र है और यहां से ये ज़्यादा तर जो मूगे होते हैं ये मगन तट्वे पनपते हैं मगन तट्व या सागरिये चबूतरों पर सबसाओर असे सागरिये सताओर्वल जाहिए और यह समुद्रिये एकाउस कोई तर जाएगी और यह बिल्कुल तट से लगी हुई निर्मित हो जाएगी इसके और तट के बीच में गैप नहीं रहता है इसका जुकाव जो ढाल होता है वो तट की तरफ जादा होता है इसलिए इसको तटिये प्रवाल भित्ति के नाम से जाना जाता है तो आपको यह ध्यान सक्रे होते हैं यह आपको ध्यान रखना है कि क्या क्या विशेष्टा है बहुत ज़्यादा चौड़ी देखने को नहीं मिलेगी तटिये प्रवाल भित्ति क्योंकि तट के पास देखें लहरे आती रहती है तो टूट फूट भी होती रहेगी दूसरा कारण ज़्यादा वि तो भारत मननार की खाड़ी भारत में मननार की खाड़ी वाला चेतर जो है जो कि आपके दक्षिन में श्रिलंका और भारत की बीच में जो पड़ता है मननार की खाड़ी का चेतर वहाँ पे इस प्रकार की आपको प्रवाल वित्ति देखने को पाई जाएगी इसके अलावा अगर बड़ी की बात करें तो USA में फ्लोरिडा के पास यह इसके उधारन एक्जामपल भी लिख देते तो क्या मार्किंग अच्छी हो जाती है प्रेजेंटिशन अच्छा हो जाता है तो तट के निजदी जो की कम चोड़ी और सकरी होती है और जिसका ढाल जाता जुकाब जो होता है इस थलकी और अग्दा की जलकी और उसे क्या कहते हैं तट्ये प्रवाल भित्ति के नाम से हम जानते हैं तो आपको इसके बारे में और तो इतना कुछ विशेश है ने तट्ये प्रवाल भित्ति के बारे में हाँ इसकी अगर बात करें भित्ति का निर्माड तट से लगवक 60 मीटर की गहराई से शुरू होता है अगर इसकी निर्माड की बात करें कहां से शुरू होता है ये तो ह यह दिरे धीरे उपर आती जाएगी तट्के नस्दीक लगती जाएगी तो आपको एग्जेक्टली गहराई भी पता पड़ेगी कि कितनी गहराई से इसका इस थलकी ओर विकास होगा और विट्टी की ऊपरी सतय विशम होगी, विशम मतलब समतल नहीं होगी, सतय कैसी होगी? विशम, मैंने काता ना लहरे चलती हैं वगवन होता है तो तूट-फूट होती रहती है जो आरभाटे भी आते हैं जिसकी वज़े से ये समतल सते ना होके उबड़ खाबड होती है इसलिए उसे विशम कहते हैं तो उसे वो कौनसी हमारी भित्ती हो जाएगी प्रवाल भित्ती पहली भित्ती हो गई हमारी इसके बारे में अगर बात करें और कुछ विशेश्टा की तो भाटे के समय भी इसमें कई बार जल भढ़ जाता है तो मगने तट्व पे इस जो भित्ती है वो चबूत्रों के समान देखती है मालीजे तट्व है और यहां मगने ढाल है यह स्थल है यह ढाल है यह चबूत्रा यह तो हो गया इसका ढाल यह हो गया चबूत्रा ठीक है कई बार यहां पानी भढ़ जाता है पूरा तो यह पूरा समतल इससा हमें दिखाई लेने लगता है लेकिन वास्तविक्ता में अगर देखा जाए पानी हट जाए तो कैसी सते रहती है विशम तो यह हो गई हमारी कौन सी तटिये प्रवाल भित्ति के बारे में जानका माले जेust अस्तलिये चेतरे और हमारा apocalypse ça केज़ घूंजontत्यों के उशटि होगए में का जनका में देखें बलकूर मैंने हुआ थटस सटाके बनाई हिसमेंगा तट से दूर लंबी समानांतर टतके समानांतर यह उप High anlamी सब्सक्रें होगी क्लब्सक्राइन समानांतर कुछ छीजों आपको ध्यान रखनी है इसमें, अवरोधक में तटके समानांतर निर्मित होती है पहली चीज दिलिकर ये तो हो गई हमारी किसकी हम background अवरोधक प्रवाल-भित्वी की तटके समानांतर विक्सित होती है ये और ये भी महादीपी मगनेड़ तरटुपे 60 मीटर से अधिक गहराई पर इस्थित होती है गहराई की बात करे और गहराई 60 मीटर से अधिक गहराई से शुरू होती है देखे ये तो 60 से होई रही थी ये 60 से भी गहराई में चलिजाएगी क्योंकि जहां तक प्रकाश होगा चुना होगा वहां तक ये जीव पनब जाएंगे तो 60 मीटर की अधिक गहराई तक केस्तित होती है प्रवाल जीवों के अधिक जमाप की कारण आकरती थोड़ी सी क्या हो जाती है और इसी को हम क्या कहते हैं अवरोधक प्रवाल में अब देखें कई बार क्या होता है तट तो छोड़ दिया यहां जल बढ़ जाता है और ये भित्ती बन जाती है पूरी की पूरी ये भित्ती हो गई और यहां जल बढ़ जाता है जिसे कहते हैं लेगून लेगून भी नहीं जादा तर सही नाम है बोट चैनल ये तटिये में भी बन जाता है लहरे वगेरा अगर इस जगे को तोड़ देंगी तो थोड़ी सी जगे खाली हो जाती है जिसमें बोट जादा प्रविश कर जाती है तो परेटन का स्थल भी हो जाता है ऐसे यहां प्रवाल भिट्थी की बात करें तो आौस्ट्रेलिया के उत्तर-पूर्वी तट के सहारे और उसका नाम है ग्रेट बैरियर रिफ यह विश्व की सबसे बड़ी अवरोधक प्रवाल भिथ्थी हो विश्व में सरवादिक अगर पाई जाने वाली भी प्रवाल भित्ती है तो वो अवरोधक प्रवाल भित्ती ही पाई जाती है तो सेकिंड हो गई हमारी अवरोधक प्रवाल भित्ती इसकी थोड़ी सी ये ध्यान रखना है कि कई बार पूछ लेते हैं कि Great Barrier Reef कहां पे है तो ऑस्टेलिया के उत्री पूर्वी तटपे है ये आपको ध्यान रखना है इसके अलावा बात करें तो ये किनारे से दूर होती है और रहधाकार प्रवाल भित्ती होती है विश्व में इसी प्रकार की सबसे अधा प्रवाल भित्ती हैं इनकी मोटाई की बात करें मोटाई मोटाई 50 मीटर से अधिक पाई जाती है कई बार तो 100-500 मीटर तक इनकी मोटाई देखने को मिलती है तो काफी मोटाई छेतर में फैली होती है ये जगे जगे पर स्थान से एक तो यहां तूट गई कई बार सागर ये तरंगे जो अरभटा बीच में से भी तोड़ देती है सबसे बड़ी बात आपको बता दूँ कि खुले सागर और महा सागरों से इसका संबंद होता है मालिजे यहां तूट गया तो इस सागर से आके यहां से संपर्क हो जाएगा यहां से तूट जाएगी तो सागर ये जल यहां पर भी प्रवेश कर जाएगा तो खुले सागरों से इस अवरोधक प्रवाल भित्ती का संबंध पाया जाता है जगे-जगे से तूपने की कारण और इनी स्थानों को जुआरिये प्रवेश द्वार कहते हैं जब रास्ता ही बन जाएगा तो जुआर भटे का पानी आ जाएगा इस कारण इन छेत्रों को क्या कहते हैं जुआरिये प्रवेश द्वार आने जाने का रास्ता बन जाता है एक तरीके से तो ये आपको ध्यान रखने जुआरिये प्रवेश द्वार किस में बनता है अवरोधक प्रवाल भित्ती में बनता है जिसको बोट चैनल भी कहते हैं मैंने आपको काता बताते हैं, और विश्यू की सबसे बड़ी मैंने आपको बताई दी थी, और अस्टेलिया के उत्तर पूर्व के निकट ग्रेट बेरियर रीफ है, या इसको अगर कई बार पूछ ले, क्वीन्स लेंड के पूर्व में, क्या पाई जाती है, ग्रेट बेरियर रीफ, कई बार इसकी मोटाई भी पूछ लेते हैं, कि कितनी लंबी चौड़ी है, तो अगर इसकी लंबाई बात करें, 1920 मीटर लंबी है, लंबाई, 1920 मीटर तो इसकी लंबाई है, और मोटाई की बात करें तो मोटाई 180 मीटर है किसकी Great Barrier Reef की ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि कहां पाई जाती है कितनी लंबाई है कितनी मोटाई है ये भी कई बार question पूछे जा सके हैं अगर इसकी अक्षांस ये स्थिती के बारे में पूछे तो ऑस्ट्रेलिया के पूरे 9 डिग्री से 22 डिग्री दक्षिनी अक्षांसों के मध्य पाई जाती है मैं इसके अक्षांस भी बता देती हूँ आस्ट्रेलिया के पूर्व में 9 डिग्री से 20 डिग्री दक्षिनी अक्षांसों के मध्य ये है भित्ती अवस्थित है चीक है अक्षांस ये विस्तार भी अगर हमें कोई एक्स्टा जानकारी मिले तो उसे पढ़ने में और मैं आपको बता दूँ कहीं जगे आपको 20 नहीं है इसके बारे में में तो यही है कि कहां कहां है किनकी छेत्रों में तो यह आपको ध्यान डखना है और आपसे दूसरी सबसे बड़ी अवरोधक प्रवाल बिती पहली तो यह विश्व की और दूसरी पूछी जाएं सैकिंड नंबर पर कौन सी है प्रिशान महसागर में प्रिशान महसागर में सैकिंड नंबर किये नियू कैलो डोनियम भिती यह भी क्या है अवरोधक प्रवाल भिती है तो हमारे पास दो पहले नंबर पे औस्टेलिया के उत्तरपूर में ग्रेट पेरियर रिफ और सैकिंड नंबर प्रिशान महसागर में नियू कालोडनियन भिती यह हमारी अवरोधक प्रवाल भिती के उधारन है अगली है हमारी वलयाकार प्रवाल भिती या जिसको एटॉल एटॉल का मतलब होता है अपने इंगलिश के सी लेटर या घोड़ और बीच में से लहरों के माध्यम से कई बार तूट जाती है तो इसका जो शेप बनती है वो कैसी बनती है इस प्रकार की बनती है इसलिए इसको वलयाकार कार भिती भी कहते हैं और अगर आधा बनाए तो इसे क्या कहेंगे एटॉल इसकी पहचान क्या होते है इस पर ताड ताड के वरक्ष आपको दूर से ही देखने को मिल जाएंगे अटॉल के सामने तो यह इसके सबसे अच्छा उधारने की कौन सी अटॉल है इसको प्रवाल वले भी कहते हैं किसी भी दीव के चारो अंडा का रूप में गोड़े की नाल की तरह गूमती मिलती है और जिसके बीच में से तूट गई और इसमें क्या होगा जो बाहर का यह सागर है या महा सागर है सागर या महा सागर का जल अंदर घुज जाएगा तो इसमें क्या बन जाएगा पानी बढ़ जाएगा तो क्या बन जाती है लेगून जील बन जाती है जिसमें बोटों के माध्यम से प अगर विश्व में बात करें कि सर्वाधिक प्रवाल एट ओल किस महासागर में पाई जाती है तो विश्व में सर्वाधिक एट ओल प्रिशान्त महासागर में पाई जाते हैं प्रवाल वले कह दीजिए चाये वलेकार विट्टी कह दीजिए या एट ओल किसी भी नाम से आप इसे बुना सकते हो ठीक है इनकी सबसे वलेकार विट्टी स्थाई रूप से समुद्र की सतय से उपर होती है यह जब भी डवलप होगी तो सागर यह सतय से हमें बाहर की ओड तभी तो पेड लगेंगे अंदर होगी तो पेड कहां लगेंगे सतय से उपर इतने उपर कॉलोनी डवलप हो जाती है कि हमें सतय से पानी की सतय से उपर कॉलोनी दिखाई देती है और उस पे ताड के व्रक्ष पाए जाते हैं तो यह हो गई हमारी कौन सी वलेकार या एट बिर्याकार भी बन जाती है इसके उधारन है मैं आपको एक्जामपल दूँँ जैसे फिजी दीप एक्जामपल कैसे बने हुए है इसका बहुत अच्छा उधारन है फिजी दीप के जो के अट-all ने में इसके अलावा फुना-फुटी फुना फुटी दीप आदी तो इससे निर्मि दीप ये छेत्रों की बात करें तो वो अपने कौन से हैं ये अपने छेत्र प्रिशान्थ महासागर वाली छेत्र में भी आ जाते कुछ अंदर महासागर वाले में इसके अलावा हमारे मैंने बात की थी चौथी चीज की जो चौथा अपना नाम आता है उसमें आ जाता है हमारे दीप तो दीप के लिए अगर आपको धारन दिया जाए तो प्रवालों से दीपों का जो निर्माण होता है वो महासागरों में किसी ज्वाला मान लीजे ये मैं इसके दीप की उधारन आपको देती हूँ ये हमारा कोई महासागर है इसमें जल भरा हुआ है महासागर जैसे हमारे धरातल पे ज्वाला मुखी पाए जाते हैं ऐसे ही समुद्र में क्या पाए जाते हैं ज्वाला मुखी तो ये उस ज्वाला मुखी ज्वाला मुखी का क्य नीचे आ गया प्रकाशिया तक लेकिन अब उसे इतनी दूरी चलनी ही नी पड़ी उसको बना बनाया क्या मिल गए नीव मिल गई तो वो यहीं पर आके तो विकास करेगा विकास करेगा तो वो जो एक के बाद एक मरते जाएंगे तो उनका निर्मार्ट बहुत जल्दी क्या जाएंगे सागर यह सतय से ऊपर वो डवलप हो जाएंगे बजाए नीचे होने के तो वो उपर यूपर जादा दिखाई देगी सतय बजाए पानी में होने क्योंकि उनको नीव तो पहले से भरी हुई मिल गई है इस वज़े से उनका विकास सतय के जलकी सतय के ऊपर जादा सबीजक्राइब नहिदे हैं डीप पहले रहते हैं अचे पॉपर बाहल पखर पुल खफृल्प गोलाश होते हैं तो बीज ले आते हैं, बीज ले आने से वनस्पत्य उग जाती है, धीरे धीरे उस छेत्र का विकास हो जाता है, तो इसका अगर आप सबसे अच्छा उधारान दें भारत में, तो हमारा जो लक्षिद्वीप है, वो ऐसे ही बना है, ठीक है, बहां सागर में या तो कोई आपक जाला मुखी हो, जिसके शान्त हो गया हो, उसके मुख्पे बन जाएंगी, या कोई चबूत्रा मिल जाए, सागर ये चबूत्रा मिल जाए, उस पर डवलप हो जाए, तो जहां पे भी इन्हें ठोस सत्य मिलेगी, उसके उपर ये विकास करेंगे, विकास करके वो बढ़ते बढ़ते सागर की सत्य के उपर बहुत बड़ा छेत्रे, कॉलोनी निर्माड कर लेते हैं, जो कि बिल्कुल बीच समुद्र में दिखाई देती है, तो द्वीपे अस्तिति दीप का मतलब जिसके चारों और पानी हो, तो पानी के बीच और बीच में वो डवलप होता जा रह हुँ, कि ये चार तो आपको ध्यान रखनी ही है, हर आलत में, ठीक है, लेकिन इनके अलावा कुछ आकरतियां जो छोटी-छोटी बनती हैं, उनके बारे में अगर हम बात करें, ये ज़्यादा तर बुक में आपको वो नहीं मिलेंगे नाम, इसलिए वो मैंशन कर रही एक होती है, फेरोस, फेरोस, देखिए वलय क्यार प्रवाल भित्ती काई जो पूरा सरकुल गोल बन जाए, आधाना बनके एटॉल में तो आधा बन रहा था इतना, सिर्फ इतना, लेकिन यही हिस्सा क्या हो जाए, पूरा बन जाए, जिसे हम वलय आकार कह रहे थे, लेकिन एक हकार में चोटा रूप उसी को आम क्या कहते हैं, फेरोस के नाम से जानते हैं, तो आप एक चोटी ब्रत्ताकार प्रवाल भित्ती कहा लेजिए से एक टॉल जैसी लिफ ली लिखती है, लेकिन आकार में चोटी होगाए, आपको ध्यान लगना है, इसका उदारन आपका ये किस के उधारन है, फेरोस के उधारन है, मतब आकार बहुत बढ़ा नाओ के क्या है, छोटे-छोटे आकार है, तो उसको क्या कहते हैं, फेरोस के नाम से जानते हैं, एक आकरती फेरोस बनेगी, दूसरी आकरती, इसकी एक और चीज, एटॉल या प्रवाल वले की दीवार भी बनाती है, माली जे ये एटॉल है, एटॉल बन रहा है, ठीक है, और जब ये बन रहा है, तो बीच बीच में से टूट फूट भी मैं कहरी थी होती है, तो बीच बीच में इनकी दीवारों के बीच में डबलप होनी शुरू जाती है, तो इस दीवार को क्या कर देती है, इ पेच या पीनेकल बित्ती छटिह यह पेच या पैच यह के बीचे मैं शच कि अब इसे क्या होती है देखिए यह प्रवाल के ढेश में प्रवाल में विक्षित परवार और यह जो लैगून है, मालीजे यह इतना आ गया, एटॉल यहां तक आ गया और एक हिस्सा खुला रहे गया, तो इसमें पानी भड़ जाएगा, तो यह क्या बन जाएगी, लैगून, तो लैगून के जो पीछे वाली दीवार है, इसके किनारे-किनारे विक्सित होते हैं, ऐ एक होती है मैक्सवेल, सात्वी होती है, मैक्सवेल, भित्ति, इसके दो टाइप हैं, महासागरिय भित्ति, और मगन तटिय भित्ति, इसके दो प्रकार हैं, महासागरिय भित्ति, जिसका ढ़ाल महासागर की और ज्यादा हो से महासागरिय, महासागर की जो तली होती है, उससे 100 मीटर से अधिक उपर उठ जाती है, महासागरिय भित्ति में तो आपको ध्यान लखना है, यह है सागर तल से 100 मीटर से अधिक उपर उठ जाती है, तो इसका उठा वित्ता होता है कि दूर से ही इस पस्ट दिखाई दे जाती है, तो जिसे कहते हैं महासागरिय भित्ति, और दूसरी हमारी है मंगने, जो छिचले जल में महासागरों में, यह तो गहरे जल में बनेगी, और ये कहा बनती है चिचले सागर ये छेत्र में ये है बनती है मतलब चिचले का मतलब होंगे कम घहरा मैंने आपको ढाल बताई यह था तो वहाँ पर भित्ती जो बनेगी तो वो कम घहराई में ये बहुत घहराई तक मिलेगी ये कम गहराई में मिलेगी, तो एक तरीके से ये तट्ये प्रवाल भित्ती का ही उधारण ले सकते हैं, तो इस तरीके से देखें, मुखे तो ये चार हैं, लेकिन छोटे-छोटे रूप में फेरोस, पेंच और मैक्सविले भित्ती भी ये हो गए हमारे प्रवाल इस्थल तरीकाई